करीना कपूर, कृती सेनन और तबू की फिल्म क्रू की OTT रिलीज का हो गया है अलान। करीना कपूर, कृती सेनन और तबू स्टारर फिल्म क्रू थियेटर्स में रिलीज हो चुकी है। फिल्म का बॉक्स ओफिस पर सफार जारी है लेकिन इसी बीच फिल्म की OTT रिलीज को लेकर भी खबरेश सामने आई है। ऐसे में जो लोग OTT पर फिल्में देखना पसंद करते हैं, उनके मन में सवाल है कि आखिर कब ये फिल्म OTT पर दस्तक दे सकती है। अब इसका खुलासा भी हो चुका है। बता दिया गया है कि फिल्म कब और कहां देखी जा सकती है। तो देर किस बात की आये जानते हैं। क्रू को रिलीज हुए अभी तीन दिन हुए हैं, ऐसे में इतनी जल्दी तो OTT पर इसे देखना मुंकिन नहीं हो पाएगा, लेकिन करीब दो महीने के बाद ये फिल्म OTT पर रिलीज की जाएगी। फिल्मेकर्स की तरफ से बताया गया है कि नेट्फिक्स ने इसके OTT राइट्स खरीद लिये हैं। यानि आप क्रू में करीण और बाकी अक्ट्रसिस की दमदार आक्टिंग को नेट्फिक्स पर देख पाएंगे। राजेश एक रिशनन के डारेक्शन में बनी और तबू करीना कपूर और कृती सेनन जैसी लीड अक्ट्रसिस के साथ आई। हाइस्ट कॉमेडी फिल्म क्रू ने एक शांदार शुरुआत के साथ बॉक्स ओफिस पर भी अपना रंग जमा दिया है। सेकनेल के एक रिपोर्ट की मुताबिक फिल्म ने अपने शुरुआती दिन यानि 39 फरवरी को डॉमेस्टिक बॉक्स ओफिस पर 8.75 करोड रुपे की कमाई की। गुड़ फ्राइडे की छुट्टी ने फिल्म के बिजनस को बढ़ाया। सेकनेल के वेबसाइट पर दिये गए अंकडो की माने तो फिल्म ने पहले दिन 9.25 करोड रुपे की कलेक्शन की। इसके बाद शनिवार को 9.75 करोड रुपे की कलेक्शन के साथ काउंटर क्लोज हुआ। और तीसरे दिन यानि की रविवार 31 मार्च को लेकर दिये गए फिल्म ने 10.25 करोड रुपे की कमाई की। इसे साब से फिल्म ने तीन दिनों में 39.25 करोड रुपे की कमाई कर लिए।